नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं jaipurthepinkcity channel पर। आज हम बात करेंगे भिंडी के फायदों के बारे में, यानी कि भिंडी से हमें क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं और साथ ही ये भी बात करेंगे कि भिंडी खाने के बाद क्या नहीं खाना चाहिए। तो आइए सबसे पहले भिंडी के फायदे देख लेते हैं। भिंडी वजन को कम करती है। रोजाना 100 ग्राम कच्ची भिंडी को काटकर नींबू नमक लगाकर 10 मिनट के लिए रख दें। इसे खाने से वजन तेजी से कम होता है। भिंडी चश्मा हटा देती है। भिंडी की सब्जी रोजाना खाने से आंखों की नसों को ताकत मिलती है और आंखों की रोशनी तेज हो जाती है। भिंडी डायबिटीज को ठीक करती है। चार भिंडी गोल काटकर एक गिलास पानी में दो घंटे के लिए भिगो दें, फिर इस पानी को छान लें। भिंडी का ये पानी रोजाना पीने से डायबिटीज ठीक हो जाती है। भिंडी खाना नहीं पचने की प्रॉब्लम को ठीक करती है। भिंडी को सब्जी या अचार के रूप में खाने से डाइजेशन मजबूत होता है, जिससे खाना नहीं पचने की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। भिंडी कब्ज की समस्या को ठीक कर देती है। दो भिंडी काटकर एक कप पानी में उबालकर छान लें। भिंडी का ये एक कप पानी पीने से कब्ज पूरी तरह से ठीक हो जाती है। भिंडी खुजली को खत्म करती है। भिंडी को पानी के साथ पीसकर लेप बना लें। इसे खुजली वाली जगह पर लगाने से खुजली ठीक हो जाती है। भिंडी पेशाब की जलन को ठीक कर देती है। इसके लिए चार भिंडी एक गिलास पानी में उबालकर काढ़ा बना लें। भिंडी के इस काढ़े में मिश्री मिलाकर पीने से पेशाब में हो रही जलन बिल्कुल ठीक हो जाती है। भिंडी बालों को मजबूत और चमकदार बनाती है। भिंडी के रस को बालों में लगाने से बाल झड़ना बंद हो जाते हैं। भिंडी का सेवन दस्त को भी रोक देता है। 50 ग्राम भिंडी को पीसकर मिश्री मिला लें। ये इतना इफेक्टिव होता है कि इसे खाने से दस्त होना तुरंत बंद हो जाते हैं। भिंडी जलन को भी शांत करती है। इसके लिए भिंडी के पत्तों को पीसकर जलन वाली जगह पर लगाएं, इससे जलन ठीक हो जाती है। भिंडी खून की कमी को पूरा करती है। इसके लिए कच्ची भिंडी नींबू के रस में मिलाकर खाएं, इससे खून की कमी पूरी हो जाती है। भिंडी हार्ट को मजबूत करती है। रोजाना भिंडी खाने से हार्ट की मांसपेशियों को ताकत मिलती है, जिससे हार्ट हमेशा मजबूत बना रहता है। अब बात आती है कि भिंडी के साथ या भिंडी के बाद क्या नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, मूली, करेला और दूध का सेवन भिंडी खाने के बाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे स्किन और पेट की बीमारियां पैदा हो जाती हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। धन्यवाद।